So hey guys, what's up, कैसे हो सभी? I hope सब मेरे भाई मस्त होंगे। गाइस आज के इस न्यू वीडियो के अंदर मैं आप लोग को ये बतलाने वाला हूँ कैसे आप लोग इरेज टू करने वाली photo editing कर सकते हो, जो कि आप लोगों ने कभी न कभी इंस्टाग्राम रील्स एंड यहाँ पर यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर देखा ही होगा। लोग यहाँ पर क्या करते हैं, इरेज करके अपनी फोटो को एडिट करते हैं। तो इस तरह का फोटो आप लोग कैसे बना सकते हो, यही आज के इस न्यू वीडियो के अंदर बतलाऊंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट इतना ही है कि वीडियो को जरूर लास्ट तक देखते रहना है। तो चले बिना देरी करते हैं वीडियो को, let's get start.
सो मेरे भाई सबसे पहले आप सभी को यहाँ पर क्या करना है, अपने फ़ोन के अंदर गैलरी को यहाँ पर कुछ इस टाइप से ओपन करना है और जिस फोटो को एडिट करना रहेगा उस वाले फोटो को सिलेक्ट कर लेना और गैलरी के अंदर ही एक शेयर का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो उसी वाले शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग अपने फोटो को PicsArt app के अंदर शेयर यहाँ पर कर लेना। जैसा ही आप लोग PicsArt app के अंदर अपने फोटो को शेयर करते हो, आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले टूल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पर आपको एडजस्ट के नेम से एक टूल देखने को मिलता है, जो कि ये रहा, दिखलाता हूँ। यहाँ पर हल्का सा गलत मार्क हो चुका है, ये रहा एडजस्ट का एक टूल। तो उसी वाले एडजस्ट के टूल पर क्लिक करना है और अपने फोटो में लाइटिंग वगैरह को यहाँ पर कुछ इस टाइप से एडजस्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पर क्या करते हैं, ब्राइटनेस को अपने फोटो के अकॉर्डिंग बढ़ाते हैं और कॉन्ट्रास्ट को ही बढ़ाते हैं। ये चीज़ आप लोग अपने फोटो के अकॉर्डिंग कर लेना। जितना भी यहाँ पर टूल दिख रहा है सभी का अमाउंट को यहाँ पर क्या करना है, अपने फोटो के हिसाब से हल्का हल्का बढ़ा लेना है। सो मैंने यहाँ पर इस वाले फोटो के अकॉर्डिंग लाइटिंग वगैरह को एडजस्ट कर लिया है, जो कि बिफोर आफ्टर यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर क्या करते हैं, ऊपर में डन वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब सेकेंड स्टेप के अंदर यहाँ पर क्या करेंगे, अपनी फोटो में कलर को ऐड करेंगे, जो कि देख सकते हो फोटो कितना फीकापन दिख रहा है। तो इसमें कलर को ऐड करने के लिए नीचे में यहाँ पर इफेक्ट के नेम से एक टूल देखने को मिलता है, तो इसी वाले इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सिंपल वाले इफेक्ट को सिलेक्ट करना है और इसको सबसे आगे की ओर करना है इस तरह से। तो यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में सैचुरेशन के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो उसी वाले सैचुरेशन के ऑप्शन पर क्लिक करके इसके ऊपर फिर से क्लिक करके इसके अमाउंट को यहाँ पर कुछ इस टाइप से बढ़ाना है। एंड मेरे भाई अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर में इरेजर ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करके दोनों फिंगर से फोटो कुछ इस टाइप से जूम करना है और कुछ इस टाइप से अपने स्किन पर से सारे इफेक्ट को यहाँ पर रिमूव करना है। और अब यहाँ पर क्या करते हैं, इसको एक बार डन करते हैं और थोड़ा सा आप लोग बिफोर आफ्टर यहाँ पर देख सकते हो कितना चेंजिंग आ चुका है। तो इसी प्रकार से आप लोग कर लेना और यहाँ पर इसको डन कर लेना। डन करने के बाद अब यहाँ पर आपको बतलाता हूँ कि आप लोग अपने फेस के ऊपर वर्क कैसे कर सकते हो, यानी कि अपने फेस को आप लोग स्मूथ प्लस वाइट कैसे करना है। ये चीज़ करने के लिए नीचे में आपको यहाँ पर एक रिटच के नेम से टूल देखने को मिलता है 4 नंबर पर, तो उसी वाले रिटच के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको स्मूथ के नेम से एक टूल देखने को मिल जाएगा, तो उसी वाले स्मूथ के ऑप्शन पर क्लिक करना है।
स्मूथ के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपने फ़ोन में डाटा को यहाँ पर कुछ इस टाइप से ओपन करना है और यहाँ पर आपको नीचे में ऑटो के नेम से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी वाले ऑटो पर क्लिक करना है और कुछ इस टाइप से यहाँ पर इसको कर देना है। ऑटो पर क्लिक करने का फ़ायदा यह है कि ऑटोमेटिकली आपके फेस को ये स्मूथ कर देगा, जो कि देख सकते हो कितना मस्त तरीके से स्मूथ हुआ है। अब इसके अमाउंट को यहाँ पर फुल इंक्रीज करना है कुछ इस टाइप से और यहाँ पर इसको डन करना है। और फेस में यहाँ पर वाइट देने के लिए, यानी कि फेस में लाइटिंग को देने के लिए यहाँ आपको नीचे में स्किन टोन के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो उसी वाले स्किन टोन के ऑप्शन पर क्लिक करना है और मैनुअल कलर के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको ऊपर की ओर करके वाइट कर लेना है और यहाँ पर इसको डन करके फिर से यहाँ पर ऑटो पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हो ऑटो पर क्लिक करते ही कितना मस्त तरीके से फेस वाइट हो चुका है। अगर ये ज़्यादा लगे तो इसके अमाउंट को आप लोग घटा या बढ़ा के देख सकते हो। और अब यहाँ पर इसको डन कर लेना है। इतना काम करने के बाद अब आपको बतलाता हूँ कि आप लोग अपने बैकग्राउंड को कैसे बना सकते हो। बैकग्राउंड को क्रिएट करने के लिए नीचे में आपको remove.bg के नेम से एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो उसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो ऑटोमेटिकली आपके बैकग्राउंड को यहाँ पर रिमूव कर देगा। देख सकते हो कितना मस्त तरीके से रिमूव हुआ है। और उसी के नीचे यहाँ पर बैकग्राउंड के जस्ट बगल में स्मार्ट बीजी के नेम से एक टूल देखने को मिलता है। अगर ये आपके में ऑप्शन नहीं आता है तो आप लोग PicsArt के लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड कर लेना। स्मार्ट बीजी के ऑप्शन पर क्लिक करते ही कुछ ऐसा आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर हल्का सा क्या करना है, वेट करना है। यहाँ पर हल्का सा लोड ले रहा है मेरे भाई, कुछ सेकंड वेट करते ही ऑटोमेटिकली यहाँ पर बैकग्राउंड लगा देगा, जो कि देख सकते हो। अगर आपको पसंद आता है तो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। बाकी सभी बैकग्राउंड को यहाँ पर लगाने के लिए नीचे में आपको बोके इफेक्ट के नेम से एक ऑप्शन देखने को मिलता है, तो उसी वाले बोके इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर क्या करना है, वेट करना है। तो रिजल्ट आपके सामने है, जो कि देख सकते हो कितना मस्त बैकग्राउंड यहाँ पर लग चुका है सीबी वाला बोके इफेक्ट। तो अगर आपको पसंद आता है तो इसको सिलेक्ट करना है कुछ इस टाइप से और डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। बाकी अपने बैकग्राउंड को लगाने के लिए यहाँ पर बैक करना है, तो यहाँ पर एक बैकग्राउंड के नेम से ऑप्शन आ जाएगा, तो इसी वाले बैकग्राउंड के ऑप्शन पर क्लिक करना है और एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको 100+ सीबी बैकग्राउंड दे दूंगा, जो आपको पसंद आता है आप लोग अपने फोटो के अकॉर्डिंग यहाँ पर लगा सकते हो। जैसा कि अभी मैंने यहाँ पर क्या किया, इस वाले बैकग्राउंड को लगा लिया हूँ और यहाँ पर ब्लर का एक अमाउंट दिया रहेगा, तो आप लोग चाहो तो यहाँ पर ब्लर भी कर सकते हो। तो मैं कुछ इतना इसको ब्लर करके यहाँ पर इसको डन कर लेता हूँ। डन करने के बाद यहाँ पर क्या करना है, अपने कपड़े के साथ अपने बैकग्राउंड को मैच कराना है, यानी कि अपने फोटो को मैच कराना है। तो ये चीज़ करने के लिए नीचे में इफेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके कलर्स वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसको यहाँ पर सबसे लास्ट आगे की ओर करना है। तो यहाँ पर आपको ह्यू के नेम से एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, तो इसी वाले ह्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस वाले ह्यू के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले इस पर क्लिक करके जो आपको पसंद आता है आप लोग अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हो कलर को।
और यहाँ ऊपर में यूजर ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको इन्वर्ट कर लेना और कुछ इस टाइप से फोटो को जूम करके अपने कपड़े को यहाँ पर कलर कर लेना। सो गाइज मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको ड्रॉ करके यहाँ पर डन कर लिया हूँ और इस वाले कलर को यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ। बाकी जो आपको पसंद आता है आप लोग अपनी फ़ोटो के अकॉर्डिंग यहाँ पर कर सकते हो। जैसे कि मैं एग्जांपल के लिए यही वाले कलर को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर इसको डन कर लेता हूँ। इतना काम करने के बाद यहाँ पर क्या करता हूँ और हल्का सा कलर कपड़े को कर लेता हूँ। तो ये चीज़ करने के लिए स्टिकर के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ कुछ इस टाइप से और सर्च वाले ऑप्शन पर टैप करके ग्रीन बैकग्राउंड यहाँ पर लिखता हूँ कुछ इस टाइप से। जिस कलर का आपका बैकग्राउंड रहेगा उस वाले बैकग्राउंड को यहाँ पर सर्च करना है। तो मैंने इस वाले बैकग्राउंड को यहाँ पर सिलेक्ट किया है और अब यहाँ पर क्या करता हूँ, सबसे पहले एडजस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके हल्का सा ब्राइटनेस को यहाँ पर देता हूँ और यहाँ पर इसको डन करके इसके ब्लेंडिंग को यहाँ पर क्या करता हूँ मल्टीप्लाई के ऊपर कर लेता हूँ और इरेजर ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करके इन्वर्ट करके फोटो को जूम करके कुछ इस टाइप से यहाँ पर कर लेता हूँ। सो गाइज मैंने यहाँ पर क्या किया, इसको टाइम देकर अच्छे तरीके से कर लिया है और अब यहाँ पर क्या करता हूँ इसको डन करता हूँ इस तरह से। और बैकग्राउंड के अंदर आप लोग कुछ भी ऐड करना चाहते हो जैसे कि बोके इफेक्ट, लाइट PNG, तो यहाँ पर ऐड फोटो वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हो। तो मैंने एक बोके इफेक्ट की PNG को ऐड किया है और एक लाइट की PNG को ऐड कर लिया है। सबसे पहले क्या करते हैं, बोके इफेक्ट की PNG को क्रॉप वगैरह कर लेते हैं कुछ इस टाइप से और जहां पर भी लगाना होगा वहां पर इसको एडजस्ट करके ब्लेंडिंग को यहां पर क्या करेंगे हम लोग स्क्रीन के ऊपर कर देंगे ताकि ब्लैक पार्ट हट जाए और डुप्लीकेट कर करके जहां पर भी एडजस्ट करना होगा यहाँ पर आप लोग कर सकते हो। यहाँ पर क्या करते हैं, लाइट PNG को लाते हैं और यहाँ पर इसको एडजस्ट करते हैं और इसके भी ब्लेंडिंग को यहाँ पर चेंज कर लेते हैं और सिंपली से यहाँ पर इसको डन कर लेते हैं। तो इसी तरह से आप लोग PicsArt app का उपयोग करके इस तरह का फोटो बना सकते हो जो कि मैंने आप लोग को बतला ही दिया है। फोटो को सेव करने के लिए ऊपर में डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग फोटो को सेव कर सकते हो इस तरह से। और मेरे भाई इरेज टू सीबी और मेरे भाई इरेज टू फोटो एडिटिंग करने के लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐड फोटो वाले टूल पर यहाँ पर क्लिक करना है कुछ इस टाइप से और जो हमारा ओरिजिनल फोटो है उस वाले फोटो को यहाँ पर हम लोग ऐड करेंगे। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो ये वाला फोटो है, तो इसको ऐड करके इसको फुल कर लेंगे इस तरह से, यानी कि एडजस्ट कर लेंगे फुल करके। और यहाँ पर क्या करेंगे, ऊपर में इरेजर ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करके कुछ इस टाइप से हल्का सा इसको जूम करेंगे और अपने फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को यहाँ पर हम लोग ऑन करेंगे जो कि ये रहा। तो इसको आप लोग ऑन कर लेना और हार्डनेस को बढ़ा के और साइज को हल्का सा कम करके कुछ इस टाइप से इसको इरेज करना, तो आपका भी वीडियो यहाँ पर बन जाएगा जो कि देख सकते हो बन रहा है। तो इसी प्रकार से लोग यहाँ पर करते हैं।